हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ जिबाफान और वेलकम है आपका मेरे चैनल वर्किंग वोमन्स किचिन में आज मैं आप लोगे साथ शेयर करने वाली हूँ टर्किश सुन्तान डिजर्ट की रेसिपी जो मों में रत्ते ही घुल जाती है सूपर सॉफ्ट यह डिजर्ट है तो चले ही शुरू करते हैं इसको बनाने के लिए मैंने एक ट्रे ले ली है तो आप कोई भी किसी भी शेप की ट्रे ले सकते हैं अगर इसको या रेक्टेंगल में लेंगे तो वह ज्यादा अच्छा रहेगा इसको पहले बटर से ग्रीस कर देना है वह मैं इसलिए बोल रही हूँ इसको या रेक्टेंगल में लेने के लिए कि यह जब हम लोग डिजर्ट बनाएंगे तो आगे एक प्रॉसेस होती है इससे वह एजी रहता है करना इसलिए तो इसमें हमें सेकेंड लेयर दग्रीस करने के बाद कि जो लेयर है वह हम में लोग यहाँ पर कस्टर्ड रेड़ी करेंगी इसके लिए मैंने यहाँ पर half litre milk ले लिया है बिर मैं यहाँ पर शुगर एड़ कर रही हूं तो यहाँ पर मैंने फाइफ टी स्पून शुगर एड़ करी negó अगर आप मीठा जादा खाना चाहे थोड़ी से जादा एड़ जिम्राद कर सकते हैं साथ यह मैंने इसमें यहाँ पर 2 टेबए स्पून कॉढ़ फ्लार एड़ कर दिया है और इनको अच्छे से मिला लेना है ताकि कॉण फ्लाड का का लंप ना रहे इसमें अभी इसको पकाना नहीं ही है पहले आप अच्छे से चरहा दिया है और बहुत जादा इसमें टाइम नहीं लगता है जैसी ये गरम होना स्टार्ट होगा दस मिनिट के अंदर ये जो मिक्चर ये थिक होना शुरू हो जाएगा देखिए इसने ठिक होना स्टार्ट कर दिया है दस मिनेट में यह मतलब आपका इस पोजिशन में पहुच चुका है अब मैंने यहाँ पर वन टेबल स्पून के करीन बटर एड़ कर दिया है इसमें बटर को अच्छे से मिला लेना है और आपने देखिए काफी अच्छी कंसिस्टेंसी हो गई है कि आकर हम लोग इसको बखेंगे तो यह थोड़ा और थिक हो जाएगा थंडा होने के बाद इसलिए बस गयास की फ्लेम को बंद कर दीजिए और इसे थंडा कर देना है अलका सा अब इसमें उपर से डाल देना है एसेंस तो मैंने यहाँ पर वैनिलिया एसेंस का यूज़ किया है इसके एक पूर अच्छी खुश्बू आती है इसको डालने के बाद मिला दिया है और अब हम लोग इसको ट्रांसफर कर लेंगे ट्रे इपर तो ट्रे को अल्रेडी हम लोगोंने सेट करके रखा हुआ है उसके उपर अब इसकी पूरी एक लेयर बना रहते है इसको गरम गरम में ही डाले ठंडे में अगर आप डालेंगी तो यह स्टिक हो जाएगा चिपक जाएगा तो अच्छे से स्प्रेड नहीं होग अब इसको मैं रख देती हूँ फ्रिज में ठंडा होने के लिए दूसरी तरफ मैं तैयार कर लेती हूँ इसके ऊपर के एक और लेयर तो इसके लिए मैंने एक बड़ा कप विप क्रीम डाली है इसको हमें अच्छे से बीट करना है पहले हम लोग इसको पांच मिनिट के लि कर दूँगी वो भी ऑप्शनल रहेगा आप चाहिद राइड कर सकते हैं वरना तो इसके पैक कर सकते हैं तो मैं यहां पर हलका सा फूट कलर एड कर रही हूं पिंक कलर दो ड्रॉप मैं डाल दे रही हूं इसकी अब इसके बार इनको मिला देंगे यह इसमें आ जाएगा प अब पटापट से इसको हम लोग बीट कर लेते हैं तो मैं इसको stiff peak आने तक के बीट तो यह देखिए peaks आ गई है अब मैं अगर इसको turn भी करूँगी ना तो cream गिरेगी नहीं मैं आपको turn करके दिखाती हूँ तो आपको इस position तक के cream को बीट करना है अब मैं ट्रेल रिकाल लाइए हूँ fresh से और यह अच्छे से ठंडी हो गई है इसके उपर अब हम लोग इस cream की layer को लगा देंगे इसको लगाने से इस dessert में एक बहुत ही अच्छा texture आता है तो पटापट से आप यह पूरी cream को पूरे में spread कर दें और इसका जो level है वो आपको बराबर कर देना है हर तरफ ताकि जब हम लोग इसको roll करेंगे तो यह आसानी से roll हो देखिए मैं चारो corner तक के इसको अच्छे से spread कर दे रही हूँ अब इसके ऊपर की जो layer है इसको मैंने बराबर कर दिया है और आप चाहें तो इसको 10 minute के लिए set होने के लिए फ्रिज में रख सकते हैं वरना त तो आप direct भी इसको cut करके search कर सकते हैं तो मैं इसको cut कर रही हूँ इस तरह से आपको cut कर लेना है या ऐसे cut करने की वज़े से और folding में problem नहीं हो इसके वज़ा से ही मैंने आप से बोला था कि अगर आप square या rectangle shape की tray लेते हैं तो आपको easy रहेगा तो मैं जो center वाला इसका piece है उसको पहले roll कर ले रही हो ताकि side के pieces आसानी से निकल सके इस तरह से नीचे से scrub करके जितने भी यह जो coconut desiccated coconut है उसको निकाल के इस तरह से roll कर लेना है pieces को और body carefully करना है क्योंकि यह बहुत soft होते है इसलिए आप इसमें बहुत ज़्यादा pressure नहीं लगा सकते आइस्ता आइ देखिए यह side वाला जो piece है वो easily roll हो जाएगा तो बहुत ही हलके हातों से आपको इसको roll करना है और यह देखिए यह जो dessert है Turkish Sultan यह ready हो गिया है अब उपर से आप इसको garnish कर सकते है चौप किये हुए pistachio से या आप और किसी चीज से मतलब और कोई dry put से इसको garnish करना चाते है त कर सकते हैं तो यह tasty से Turkish Sultan dessert ready हो गया है अगर आप क्यों यह मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को like करना बिल्कुल नहीं बूलिएगा यह देखिए super soft मुम में घुले वाला dessert ready हो गया है thank you for watching this video